नमस्कार, ओल्लाइन कक्षा की श्रिंखिला में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है हम पढ़ रहे थे रीती कालिन कवी पद्माकर आज की कक्षा में हम पढ़ेंगे बीए पार्ट सेकेंड के पेपर फर्स की अंतरगात हमारे पाठे करम के अंतरगात आने वाले रीती कालिन कवी पद्माकर के कुछ पद जो की हमारे पाठे करम के अंतरगात है इसे पुर्व की कक्षा में हमने पदमाकर के रितु वर्णन से संब्धित पदु का अध्यन किया था और आज हम पढ़ेंगे पदमाकर के अन्य पद जो की हमारे पाठेकरम के अंतरकत है आईए शुरू करते हैं रिती कालिंकवी पदमाकर के पद सबसे पहला पद देखते हैं ये पद है क्रिश्न के आगमन से जो ब्रस की वहां की गोपियों की वहां की नविवाहितों की वहां की सुन्दर बद्धों की क्या स्थिती हो रहे हैं क्रिश्न को दर्शन के लिए क्रिश्न के देखने के लिए उसे वो किस प्रकार से ललाइत है उसका चित्रन इस पदमे किया गया है तो पदमाकर जी कहते हैं चित्र कैसी लिखी चित्र सारी वारी हवे रही तो वो कह रहे है आज बरसाने की नवेली अलबेली वधू मोहन विलोगने को लाजकाज हवे रही मोहन श्रीकृष्ण को विलोगने का उनकी देखने की इच्छा में जो बरसाने की नव, विवाहिता, अलबेलिया, वधूए है कृष्ण को देखने की इच्छा में बरसाने में कृष्ण आए है और उनको देखने के लिए जो गोगमहा की बरसाने की वधूए है सुन्दरस्त्रिया है वो किस प्रकार से उन्हें देखने के लिए ललाईत हो रही है और उसके लिए वो अपनी स्तारी लाज और काज, लज्जा और कारे इन दोनों को छोड़कर कृष्ण को देखने के लिए आ गई है चच्चा चच्चा चाकती जरोखन जरोखन हवे और उन्हें देखने की लिए वो जाकर चच्चे पर खड़ी हो गई है और चच्चे पर प्रते जरोखों पर चाकती हुई नजर आ रहे हैं चच्चे पर जाकर खड़ी हो गई है चित्र सारी चित्र सारी चंद सम्हवे रही और वो कृष्ण को देखकर उनके सुन्दर रूप को देखकर चित्र लिखित सी हो गई है और ऐसा लगए जैसे की चित्र सालामे की सुंधर नारियों के चित्र पड़ियों इस तरह से वो बिलकुल अचेत हो गई हैं बिलकुल स्थिर हो गई है चित्र लिखित सी नज़र आ रही है परन्तु उनके मुख पर एक अलग ही आभा अलब की सौंदर नजरा रहा है जो ऐसा लग रहा है चंद सम हवे रही और उनका मुख जो है चंद्रमा के समान प्रकाशित दिखाई दे रहा है कहें पदमाकर त्यों निक्सो गोविंद ताई पदमाकर जी कहते हैं कि जब गोविंद श्री कृष्ण वहां से निकले जहां वोस्त्रियां उन्हें देखने के लिए कुछ चज्जे पर खड़ी थी तब क्या हुआ जहां ताहां एक टकी ता की घरी द्वय रही जैसे भी जहां भी उन्होंने कृष्ण को देखा वो बस एक टकी लगाए एक टक लगाए उन्हें देखती रही उनकी छवी को निहारती रही एक प्षण के लिए एक घड़ी के लिए भी वो इधर से उधर नहीं हुई चज्जवारी चकी सी उचकी सी जरोखवारी जो स्त्रियां चज्जों पर खड़ी थी वो हूँ तो बड़े ही आराम से कृष्ण को देख रही थी उनके दर्शन कर रही थी और जो जरोकों में थी वो उचक उचक कर उची हो होकर कृष्ण को देखने का प्रयास कर रही थी और बहुत ही सुन्दर लग रही थी चित्र कैसी लिखी चित्र सारी वियारी है रही और वो ऐसे लग रही थी कृष्ण के दर्शन में अपने अस्चित्र को भूल गई थी अपने आपको भूल गई थी बिल्कुल अचेत होकर कृष्ण को ही देख रही थी तो वो चित्र लिखित सी नजर आ रही थी ऐसे लग रहा था चित्र शाला में सुंदर नारियों का चित प्रदर्शित हो रहा हो तो प्रस्वत पद में बरसाने में कृष्ण के आगमन से क्या परभाव हुआ उसको दिखाया गया है कि बरसाने में आने से नव विवाहिता महां की सुंद्रियां कृष्ण को देखने की ते अपने लाज और काज अपने लज्जा और कारे को छोड़ कर किस प्रकार से चज्जों पर और चरों को पर आ जाती है और वहां से कृष्ण को देखती है और बिलकुल कृष्ण को देखती हुए अपने आप को घूल जाती है अपने अस्तित्य को घूल जाती है और चित्र लिकित सी नजर आती है और उनका मुख चंद्रमा की आभा को लिये हुए प्रकाशमान दिखाई दे रहा है चंद्रमा किसी चांदली उनके मुक पर विराजमान है और पदमाकर कहते हैं कि गोविंद जिस कली से निकले जहां से निकले वहां की स्त्रिया उन्हें एक टक लगाए केवल उन्हें ही देखती रही और सब कुछ भूल गई जो चज्जों पर खड़ी थी वह कृष्ण को देखती रही वहां चज्जों से और जो जरों को पड़ती वह उचक उचक कर उठेखने का प्रयास कर रही थी और चितना लिकल से अपने अस्तित्यु को भूली हुई सी केवल कृष्ण को देखने में ही वह मगन दिखाई दे रह इमी एक एक ही बार में कटी भट भय विन गात है इत्तसू भट भूप अनूपगीरी के उखटी आयता उमर सो उत्तसू भट अरजुन के विकट फिरी लारी पर अधी चाउं सो तो यहां पर वो अपने आश्रे दाता जिनकी वो आश्रे में रहे थे वो थे अनूपगीरी अनूपगीरी उनका उपनाम है उनका मूल नाम था हिम्मत बहादूर हिम्मत बहादूर इनके आश्रे दाता थे पदमाकर के उनकी वीरता का उनके सैनिकों के युद्ध कोशल का यहां पर उन्होंने वर्णन किया है और अपनी आश्रे दाता अनूपगीरी जो की उपनाम ह उनका मूना में हिम्मत बहादुर की वीर सैनिकों के युद्ध कोशल का परणन कर रहे हैं इस पद में और कह रहे हैं कि युद्ध करते हुए अनूप गिरी हिम्मत बहादुर की सैना बड़े ही उच्साह के साथ युद्ध कर रहे हैं और इस भयंकर युद्ध में उन वीर य कर लालग हो रहे हैं धर कटी सुहाय कटी जात है और फिर धर कटने के बाद पहले सिर कटे फिर धर कटे और धर कटने के बाद सुहाय कटी जात है सुहाय करत है श्रेष्ट जाती के जो घोड़े हैं है शब्द आता है घोड़ों के लिए तो श्रेष्ट जाती के जो घोड़े हैं वो भी कटते जा रहे हैं युद्ध भूमी में इमी एक ही बार में इस प्रकार से एक ही बार में एक ही जटके में एक ही प्रहार में कटी भट भय बेन गात है और जो है एक ही प्रहार में एक ही जटके में योधा जो है उनके शरीर जो है कट कट कर वो शरीर से रही थो रहे हैं उनके जो है शरीर रही थो रहे हैं युद फूमी में आक्रमन के प्रभाव से वो कहते हैं इत्त सुभट भूप अनूप गिरी के इस तरफ तो एक तरफ तो वीर योधा अनूप गिरी के उगटी आये ताउम्र सो ताउम सो तो एक तरफ तो अनूप गिरी के वीर योधा सैनिक जो है पूरे उत्साह के साथ जोश के शास आत्रमन कर रही है ताउ शब्द कार्थ है ये महटाईएगा और ताउ शब्द कार्थ है पूरा उत्सहा या जोश जोश के साथ आकरमण उकड़ी कार्थ है आकरमण आकरमण कर रहे हैं तो दूसरी तरफ उत्थ एक तरफ तो नुपगरी के सैनिक है तो दूसरी तरफ है पूरे चाव के साथ युद्ध भूमी में है और युद्ध कर रहे हैं तो यहाँ पर अनुपकिरी और सुभट अर्जुन के सैनिकों का युद्ध दिखाया क्या है और उन्होंने अपनी पद्माकर्शी नी अपने आशरेदाता अनुकिरे के सैनिकों की वीर्ता को दिखाते हुए कहा है कि उनके सिर कट रहे हैं फिर धर कट रहे हैं और धट के साथ सेस्ट घोडे भी नस्ट हो रहे हैं रहे हैं और युद्भूमी में जो सैनिक है वो शरीर रही तो रहे हैं भय भी निगाद बिना शरीर के हो रहे हैं अर्थान युद्भूमी में अपने शरीरों को कटवा रहे हैं अपने प्राण जुचावर कर रहे हैं वीरता के साथ उपसा के साथ युद्भूमी में युद कर रहे हैं इसके बाद अगला पद देखती है जो कि हमारे पाठेकर्म की अंतरगत है तो इस प्रस्तुत पद में पदमाकर जी ने अपने एक दूसरे आश्रेधाता जो की है प्रताप सिंग उनकी वीरता का बखान क्या है उनके बारे में उनकी प्रशंसा कर रहे हैं अपने कला निधान कोबित कोबिंध को काटत कलेश किल कल तरु कैसे है कहे पदमाकर भागीरत से भगवान भानकुल हूर्षन भययो राम जैसे हैं मानिनी मनुहर महत मजेवंत माधव नरिंद्र तने तेजवंत तैसे हैं कूरम कुलीन मान सिंगावत महराद साहिप सवाई श्री प प्रताप सिंग ऐसी है तो प्रताप सिंग कैसे है उनके बारे में इस पद में बताया गया है तो प्रस्तुत पद है कभी पदमाकर का प्रताप साही विरुदावली में से लिया गया है तो प्रताप सिंग की विरुदावली में इन्होंने अपने आश्रेदाता प्रताप कि बारे में वर्णर किया है और कह रहे हैं वो ऐसे हैं कामद जिसकी जैसी कामना हो उसे पूरे करने वाले कला निधान कलाओं की निधान हैं कोबिंद हैं बहुत ही विद्वान हैं कवि बंदन को काटत कलेश और कवियों के सभी कलेशों को सभी दुखों को नस्ट करने वाले कलबतरू के समान है प्रताप सिंग तहीं पदमाकर भागिरत से भगवन पदमाकर कहते हैं वो तो भागिरत की तरह सभी मनुरत पुरुण करने वाले हैं सोभाग्य देने वाले ऐसे भगवन सुरूप है भानुकूल भूशन भायो यो राम जैसे हैं और भानु कुल के सूर्य वंश के भूशन श्री राम के समान वो भी अपने कुल के भूशन की तरह हैं ऐसे हैं प्रताप सिंग इसके आगे वो कहते हैं मानिनी मनोहर महत मजे जवन्त माधव नरिंद तने ते जवन्त तैसे हैं और वो मानिनियों के मान को न प्रताप सिंग और आगे को कहते हैं माधव नरिंद्र तनी तेजवंत तैसे है ऐसे वो माधव सिंग के पुत्र है तेज तने कार से हैं पुत्र के पुत्र है तेज तेज से युप़् है बहुत ही शक्तिशाली है कूरम कुलीन मान सिंगावत महराज साहिप सवाई श्री प्रताप सिंग ऐसे हैं और कूरम कुलीन मान कच्छवावंश के हैं और मान सम्मान से युगत हैं और सिंगावत महराज सिंगासन पर आरुड हैं और ऐसे हैं जैपूर के महराज सवाई प्रताप सिंग जैपुर के नरेश स्वाई प्रताप सिंग की वीरता का उनके प्रभाव को उन्होंने दिखाया है कि स्वाई प्रताप सिंग जो है वो है जो कूरम कूलीन कच्छवावंश के है और इसी किसा सथ स्वाई मादल सिंग के पुत्र है और कामद कला निधान सभी कामनाओं को कूर्णी करने वाले हैं कला के निधान हैं विद्वान हैं कोविंद हैं कभी बंदन को काटत कलेश और कभियों के कलेश को काटने वाले हैं नस्ट करने वाले हैं और इस प्रकारते सधी के लिए वो कल्कतरू के समान है कहीं बदमाकर भागिरत से भगवन, भागिरत के समान वो भगवान है और भानुकूल भूशन भायो यो राम जैसे और भानुकुल के भूशन श्री राम जिस प्रकार से थे सूर्यवन्स के भूशन उसी प्रकार से प्रताप सिंग भी अपने भंश के भूशन की तरह ही थे अपने भंश के आभूशन की तरह ही थे मानिनी, मनोहरण, महत, मजे, जुद, मानिनियों के मान का हरण करने वाले हैं इसी की सहसत महार और स्वाभी मानी ऐसे हैं प्रताप सिंग तो आज हमने पढ़ा हमारी पार्टिक्रम के अंतरगत स्रीती कालीन कभी पदमाकर के पदों के बारे में जिसके अंतरगत हमने उनके आश्रताप सिंग की वीरता के बारे में पढ़ा उनका उन्होंने प्रशंसा की जिन पदों में वो पढ़ा उसी के साथ साथ उनके अन्य आश्रत जिनके आश्रता में वो रहे ऐसे आशेदाता थे वो थे अनुप सिंग, अनुप गिरी और जिनका नाम था हिम्मत बहादूर उनके सैनिकों की युद्ध की वीरता के बारे में हमने पढ़ा और उसी के साथ साथ हमने पढ़ा कि बरजाने में कृषण के आग्मन पर वहां की युद्यों पर वहां की नवीबाहीतियों पर क्या प्रभाव हुआ आश्की एक्षा में हमने अध्यन किया और इससे आगी की कख्षा में हमारे पाठेक्रम के अंतरकात आने वाले पदमाकर के अन्यापदों काध्यान करेंगे तब तक आप अपने सर पर इनकाध्यान कीजिए इने पढ़िए धन्यवाद